पिछले कई वीक से नागिन 3 TRP की रेस में पीछे हो रहा है ऐसे में शो की गिर्ती डेटिंग्स को देखते हुए मेकर्स हर वीक किसी ना किसी तरह का ट्विस्ट ला रहे हैं ताकि आउडियन्स को शो से जोड़ा जा सके और अब इस हफते भी मेकर्स ने दर्शकों के लिए एक ऐसे बड़े ट्विस्ट की जबरदस प्लानिंग की है जिससे शो में नया तूफान आएगा जी हाँ दरसल इस वीकेंट आप नागिन 3 में अब तक का सबसे बड़ा महा ट्विस्ट देखेंगे और वो ट्विस्ट ये है कि बेला महार को खाई में धक्का दे देगी और फिर यहीं से शो की कहानी में गजब का मोड आएगा दरसल शो का नया प्रोमो रिलीस किया गया है जिसमें बेला महार को पहारी से धक्का देती नज़रा रही है इस प्रोमो में पहले दिखाया गया है कि बेला, विश और विक्रान सब साथ में है वहीं सुमित्रा ने माहिर को अपने कबजे में ले लिया है अब सुमित्रा बेला से कहती है कि वो उसे नागमनी दे दे वरना वो माहिर की जान ले लेगी ऐसे में बेला खुद एक बेहत शौकिंग कदम उठाती है वो खुद ही माहिर के तरफ भागती है और उसे खाई में धकेल देती है लेकिन अब आप सुनिए इस ट्विस्ट के अंदर की बाद दरसल बेला सुमित्रा को चक्मा देने के लिए माहिर के शरीर में नागमनी प्लांट कर देती है और फिर उसे खुद ही मुसीबत में डाल देती है ऐसी में आगे आप देखेंगे कि बेला ने ऐसा इसलिए किया ताकि वो माहिर को सुमित्रा से बचा सके और नागमनी को भी लेकिन कहा जा रहा है कि इसी बीच माहिर के राज से परदा उठेगा जब ये खुलासा होगा कि वो खुद एक नाग है तो अब बेला मुसीबत में फसे गी या फिर माहिर ये तो हमें आने वाले एपिसोड को देखने के बाद ही पता चलेगा लेकिन शोकेस माहा ट्वेस्ट की डीटेल्स जानने के बाद हमें शोके अगले एपिसोड को देखने का पेस सबरी से इंतजार रहेगा शो के अगले अपसोर को देखने के लिए आप कितना एक्साइटिड हैं कमें सेक्षन में जरू बताएं